Hello friends, welcome back to the another video. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन नेवी में हेडक्वार्टर अंडमान निकोबार कमांड में अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं recruitment of tradesman mate post के लिए और आपको फॉर्म में photograph, signature, thumb impression upload करने में दिक्कत या प्रॉब्लम आ रहा है तो कैसे photograph, signature and thumb impression upload करेंगे, आज की वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, अगर चैनल में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आने वाले जो भी अपडेट होंगे वो आपको मिल जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप मोबाइल फ़ोन से फोटोग्राफ, सिग्नेचर और Thumb Impression Upload करना चाहेंगे तो आपको Thumb Impression यहाँ पे आपको शो नहीं हो रहा होगा अपलोड सेक्शन। तो ये भी मैं बताऊंगा कि आपको कैसे मोबाइल फ़ोन से Thumb Impression Upload करना है। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे फ़ोटो को अपलोड करने के लिए यहाँ पे आपको ये इसको रिसाइज करने के लिए सबसे पहले गाइडलाइन को यहाँ पे ध्यान से रीड करना होगा। रिसाइज करके भी दिखाऊंगा कि कैसे आपको यहाँ पे फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर रिसाइज करना है। मतलब आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताया जाएगा photograph, signature and thumb impression से रिलेटेड, तो आप इस वीडियो को जरा सा भी स्किप नहीं करेंगे। सबसे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे फोटो, सिग्नेचर और Thumb Impression को रिसाइज करने से पहले इसका जो गाइडलाइन दिया गया है ये आपको रीड करना बहुत ही ज़रूरी है। सबसे पहले नंबर में आपको बोला गया है कि आपका जो फोटो और सिग्नेचर होता है वो आपका यहाँ पे गुड क्वालिटी में होना चाहिए, पुअर क्वालिटी में आपको यहाँ पे अपलोड नहीं करना है, नहीं तो आपका फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट हो जाएगा। ऐसे ही आपका जो फोटो का जो साइज होता है वो आपका यहाँ पे 10 के बी से 50 के बी के बीच में होना चाहिए। विड्थ और हाइट होता है आपका 200 और 230 के बीच में होना चाहिए। सिग्नेचर का आपका विड्थ और हाइट होता है वो आपको 140 और 60 के बीच में रखना है। फाइल का जो साइज होता है वो आपका 10 के बी से 20 के बी के बीच में रखना है। फॉर्मेट आपको यहाँ पे जेपीजी फॉर्मेट में रखना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको 6 नंबर में बोला गया है कि आपका जो फॉर्म होता है वो आप यहाँ पे लैपटॉप से या पीसी से आपको क्या करना है, यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करना है। अगर आप मोबाइल से अगर यहाँ पे फॉर्म फिलअप कर रहे होंगे तो आपको यहाँ पे Thumb Impression का ऑप्शन नहीं आ रहा होगा अपलोड करने का। तो मैं इसको बता दूंगा वीडियो के लास्ट में आपको कैसे यहाँ पे Thumb Impression लाना है अगर आप मोबाइल फ़ोन से इसको अप्लाई कर रहे हैं फॉर्म को। तो अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको फ़ोटो, सिग्नेचर और Thumb Impression आपको रिसाइज करने के लिए एक एप्लीकेशन का आवश्यकता होगा जो कि आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। अगर आप लैपटॉप या पीसी से फ़ोटो को रिसाइज करना चाहते हैं तो आपको पेंट का ऑप्शन में जाना है, then आपको रिसाइज टूल का यूज़ करके फ़ोटो सिग्नेचर को रिसाइज कर लेना है। अगर आप मोबाइल फ़ोन से रिसाइज करना चाहते हैं तो आप प्ले स्टोर में जाएंगे, फ़ोटो रिसाइजर सर्च करेंगे, आपको यहाँ पे फ़ोटो रिसाइजर का जो एप्लीकेशन होता है वो आपको मिल जाएगा। इंस्टॉल कर लेना है। मैंने यहाँ पे पहले ही इंस्टॉल कर रखा है तो इसको सिंपली यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। फ्री वर्जन है, इसके लिए आपको कोई भी फीस वगैरह पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। ये बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है, इससे आपको रिजल्ट भी बहुत ही अच्छा मिलेगा। तो इस वाले एप्लीकेशन को जैसे इंस्टॉल कर लेते हैं, ओपन करेंगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सबसे पहले यहाँ पे सेलेक्ट फोटो का ऑप्शन मिलता है। सिंपली यहाँ पे फोटो को रिसाइज करने के लिए यहाँ पे आपको सेलेक्ट फोटो में क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे कोई सा भी एक फ़ोटो आपको ले लेना है। मैं यहाँ पे एग्जाम्पल के रूप में यहाँ पे ले लेता हूँ एक फ़ोटो। सिंपली यहाँ पे इस प्रकार यहाँ पे फ़ोटो ले लेता हूँ।
इसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे अगर आपको क्रॉप करना है फ़ोटो को तो यहाँ से आप क्रॉप कर सकते हैं। अगर आपको रोटेट करना है तो यहाँ से आप रो, रोटेट कर सकते हैं फ़ोटो को। इसके बाद आपको यहाँ पे रिसाइज में आ जाना है। रिसाइज में आएंगे then आपको यहाँ पे ऊपर के स्क्रॉल कर लेना है। सबसे ऊपर की ओर आएंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा यहाँ पे रिसाइज। फाइल साइज में यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे कस्टम में क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे कस्टम में क्लिक करेंगे तो आपको करना क्या है, इस वाले बॉक्स में आपको 200 लिख लेना है। सबसे पहले यहाँ पे ये जो टिक है इसको क्या करना है, अनटिक यहाँ पे कर लेना है, नहीं तो आपका जो फोटो होता है वो आपका सही से रिसाइज नहीं होगा। यहाँ पे आपको लिख लेना है 200। सिंपल यहाँ पे 200 लिख लेना है। फाइल का जो साइज होता है वो आपको क्या करना है, 50 के बी से ज़्यादा नहीं करना है, तो आप यहाँ पे 50 के बी कर सकते हैं। Then यहाँ पे इसका जो हाइट होता है वो आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे 230 रखना है। जैसे बोला गया है वैसे ही हम यहाँ पे रिसाइज करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, ये इसका विड्थ है, ये इसका हाइट है, ये इसका फाइल का साइज है। यहाँ पे आपको के बी में टिक करना है, एम बी में आपको टिक नहीं करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे ओके में क्लिक कर देना है। सेकेंड वाला जो फोटो होता है, ये जो फोटो होता है इसको क्या करना है, आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे सेलेक्ट अब देखिए फ्रेंड्स, आपका जो फोटो होता है वो रिसाइज हो चुका है। कभी-कभी देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसका जो फाइल का जो साइज होता है वो आपका ऑटोमेटिक ही कम हो जाता है, तो इससे आपका कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं होता है। इसका विड्थ और हाइट होता है वो आपका सही सेट हो चुका है। बस आपका जो यहाँ पे विड्थ और हाइट होता है वो आपको सही से सेट करना होता है। फाइल का साइज बस आपको यहाँ पे 10 के बी से 50 के बी के बीच में रखना होता है। तो आपको इस प्रकार क्या करना है, फोटो को यहाँ पे रिसाइज कर लेना है। Then आपको यहाँ पे गैलरी ऑप्शन में आना है और आपको क्या करना है, यहाँ पे सेव कर लेना है गैलरी में। बस इसको टच करेंगे तो आपका ऑटोमेटिक यहाँ पे गैलरी में सेव हो जाएगा। ऐसे ही आपको क्या करना है, सिग्नेचर को भी यहाँ पे रिसाइज कर लेना है। तो सिंपली यहाँ पे मैं कोई भी एक सिग्नेचर को यहाँ पे ले लेता हूँ, एग्जांपल के रूप में इस वाले सिग्नेचर को ले लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पे रिसाइज टूल में आऊँगा, then आपको ऊपर के स्क्रॉल कर लेना है। फाइल साइज में यहाँ पे कस्टम में क्लिक कर देना है। Then आपको अन यहाँ पे आपको अन यहाँ पे टिक कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इस वाले बॉक्स में आपको 140 लिख लेना है। तो सिंपली मैं यहाँ पे 140 लिख लेता हूँ। इसके बाद आपको नेक्स्ट में क्लिक करना है। फाइल का जो साइज होता है वो आपको यहाँ पे 20 के बी से ज़्यादा नहीं करना है, तो 20 के बी यहाँ पे कर लेना है। Then इसका हाइट होता है वो आपको यहाँ पे 60 रख लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे इस प्रकार डन में क्लिक कर देना है, ओके में क्लिक कर देना है। इसके बाद सेकंड वाला सिग्नेचर को सेलेक्ट कर लेना है। आपका सिग्नेचर यहाँ पे रिसाइज हो चुका है। गैलरी ऑप्शन में आना है और आपको क्या करना है, इसको सेव कर लेना है गैलरी में। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो फाइल का जो साइज होता है वो आपका सही सेट नहीं होता है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ज़्यादा फाइल का साइज को यहाँ पे बढ़ा देना है। जैसे कि यहाँ पे फिर से मैं बता दे रहा हूँ आपको, आ जाना है कस्टम में, आपको यहाँ पे इसका हाइट होता है वो और आपका विड्थ होता है वो आपको सही से सेट कर लेना है। फाइल का जो साइज होता है वो आपको बढ़ा देना है, जैसे यहाँ पे 50 के भी कर देंगे। Then आपको यहाँ पे ओके क्लिक कर देना है। अगर 50 के बी में आपका नहीं ले रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे 25 के बी कर लेना है। 25 के बी यहाँ पे कर रहे हैं पर आपका यहाँ पे 25 के बी में कन्वर्ट नहीं होगा, कम के बी में कन्वर्ट हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो सिग्नेचर होता है वो आपका रिसाइज हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे गैलरी ऑप्शन में जाना है और बस आपको टच कर देना है।
जैसे टच कर देंगे आपका यहाँ पे सिग्नेचर भी आपका यहाँ पे रिसाइज हो जाएगा। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो फोटो सिग्नेचर और जो Thumb Impression होता है, Thumb Impression को मैंने नहीं बताया है कैसे आपको रिसाइज करना है, पर आपको जैसे सिग्नेचर रिसाइज करना है वैसे आपको Thumb Impression को भी रिसाइज कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं photo signature and thumb impression upload section में आ चुका हूँ। फोटो को अपलोड करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे आपको चूज़ फाइल में क्लिक करेंगे, फाइल को सेलेक्ट करके आपको अपलोड कर लेना है। Thumb Impression को आपको कैसे रिसाइज करना है इसको मैंने नहीं बताया है, पर आपको यहाँ पे ऐसे ही रिसाइज करना है जैसे मैंने यहाँ पे सिग्नेचर को रिसाइज किया है। जैसे सिग्नेचर को मैंने रिसाइज किया है वैसे ही आपको Thumb Impression को रिसाइज करना है। विड्थ और हाइट और जो फाइल का जो साइज होता है वो आपका क्या करना है, यहाँ पे सेम रखना है सिग्नेचर के जैसे ही। अब देखिए आपको करना क्या है, अपलोड करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे चूज फाइल में क्लिक करना है, फाइल को सेलेक्ट करके अपलोड कर देना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसे फाइल को सेलेक्ट कर लेते हैं, इसके बाद जो मैंने यहाँ पे सिग्नेचर या फोटो मैंने जो रिसाइज किया है वो फोटो को मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। फोटो जो होता है वो यहाँ पे हमारा आ जाएगा, कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं होगा। फाइल का जो साइज़ होता है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ऐसे ही आपको क्या करना है, सिग्नेचर को भी सेलेक्ट कर लेना है इस प्रकार। सिग्नेचर को भी कुछ इस प्रकार आपको क्या करना है, यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको इन बातों को ध्यान रखना है कि आपका जो फोटो होता है वो आपका 10 के बी से 50 के बी के बीच में होना चाहिए। यहाँ पे सिग्नेचर आपका यहाँ पे 10 के बी से 20 के बी के बीच में होना चाहिए। Thumb Impression होता है वो आपका 10 के बी से 20 के बी के बीच में होना चाहिए। ऐसे क्या करना है, आपको यहाँ पे फोटो सिग्नेचर और Thumb Impression Upload कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट का यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं मोबाइल से, तो आपको यहाँ पे Thumb Impression का ऑप्शन नहीं आ रहा होगा। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे इंटरनेट ब्राउज़र का यूज़ करना है। सभी के मोबाइल में इंटरनेट ब्राउज़र होता है, इंटरनेट ब्राउज़र में आपको जाना है। इंटरनेट ब्राउज़र को जैसे ओपन कर लेंगे then आपको यहाँ पे थ्री डॉट में क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे थ्री डॉट में क्लिक करेंगे, इसके बाद आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा फॉन्ट साइज। फॉन्ट साइज को क्या करना है, आपको यहाँ पे छोटा कर देना है। मैंने देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही छोटा कर दिया है, तभी यहाँ पे Thumb Impression Upload करने का जो सेक्शन होता है वो यहाँ पे शो हुआ है। अगर आप यहाँ पे मीडियम ये आप डिफ़ॉल्ट करते हैं तो आपका यहाँ पे Thumb Impression Upload करने का जो सेक्शन होता है वो आपका शो नहीं होगा। ऐसे ही मैं यहाँ पे इसका जो फॉन्ट साइज होता है वो यहाँ पे मैं छोटा कर दूंगा, तो देख सकते हैं यहाँ पे Thumb Impression Upload करने का जो सेक्शन होता है वो यहाँ पे शो हो जाता है। तो इस प्रकार यहाँ पे जानकारी है। I hope जानकारी पसंद आया हो, वीडियो पसंद आया हो। जानकारी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे। आने वाले जो भी अपडेट होंगे वो आपको मिल जाएगा। किसी भी प्रकार का क्वेरी हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देंगे, उसका भी मैं जवाब दे दूँगा।